कापिल जी मैं आपको धन्यवाद देता हूं और यह फिल्म मनाने के लिए यह वेब सीरीज बनाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कहां का सक्त्य में वजय दे कहां का सक्त्य में वजय दे कहां का सक्त्य में वजय दे सुप्रीम कोट के जजेज हाई कोट के जजेज जरूर इसको देखें और आत्मी चिंतन करें कि भारत की न्याय प्रणाली कहां पहुँच गई है भारत में टोटल पांच करोड केसे तो हो हैं जो डिस्टी कोट हाई कोट सुप्रीम कोट में हैं इसका मतलब पांच करोड परिवार न्याय की आसा में बैठा हुआ है आना नेवरेज एक परिवार में छे आदमी रख जीजे यानि तीस करोड लोग न्याय की आस लगाये बैठे हुए हैं तीस करोड का मतलब एक अमेरिका तीस करोड का मतलब 15 आस्ट्रेलिया 30 करोड का मतलब 7 कनाड़ा 30 करोड का मतलब 1.5 ब्राजील इतने लोग भारत में न्याय की आस में बैठे हुए हैं और ये 5 करोड केस तो हो है जो डिस्टी कोर्ट, हाई कोर्ट, सुप्रिम कोर्ट में है इसके पैरलल हमारे देश में एक और जूडिसल सिस्टम है उसको कहते हैं तसिलदार, SDM, ADM, DM, कमिस्णर जहां पे चकबंदी के मुकदमें चलते हैं वो इस पाँच करोड में counted नहीं है, जो तसिल्दार के हां मुकदमा होता है, SDM के हां मुकदमा होता है, ADM के हां होता है, चकबंदी अधिकारी जिसको CEO कहते हैं, DDC कहते हैं, SOC कहते हैं, वो इसके parallel में है, और पाँच करोड मुकदमें वहां पे भी चल रहे हैं, इसका मैं लाइब एक्जमपल देना चाहूँगा, भारत की ब्लैक जिस्टिस सिस्टम का, 1985 में जौनपुर में एक दस भीगे जमीन का मुकदमा सुरू हुआ था, अभी और सबसे नीचे पायदान पे हैं, जिसको कहते हैं, चकबंदी अधिकारी, 1985 में मुकदमा सुरू हुआ, 2023 आ गया, लगबख 37 साल बीच चुके, 37 साल में यह नहीं हो पाया, कि असली विल किस कौन सी है, दो लोगों ने क्लेम किया, वो कह रहा है, मुझे विल मिली है, 37 साल भी यह नहीं डिसाइड हो पाया, असली विल किसकी है, अगर माल लिजे, आज डिसाइड हो जाए, तो CEO के बाद SOC, SOC के बाद DTC, DTC के बाद High Court, High Court के बाद Supreme Court, यानि यह भी 35 साल और लगेगा, 70 साल लगेगा, Second Generation मुकदमा लड़ रही है, Our Lady Second Generation मुकदमा लड़ रही है, और इसी स्पीड से काम हुआ, मुझे लगता है, Third Generation आके मुकदमा जाके, तब जाके Supreme Court पहुंचेगा, दूसरा एक्जामपल, एक ग्लेरिंग एक्जामपल आपको देता हूँ, 1971 के वावर में, पाकिस्तान में बं फेकने वाले, पाकिस्तान के फाउजियों के बहुत सारे बैंकर तोड़ने वाले, अपने मकान को नहीं छोड़ा पाए, अभी मामला पंचकुला की डिस्टिक कोर्ट में है, उसके बाद चन्रीगर हाई कोर्ट जाएगा, फिर सुप्रिम कोर्ट जाएगा, तो तेज साल में उस सबसे नीचे पाइदान पे हैं, वास्तविक्ता ये है, अंग्रेज चले गए, अंग्रेजी कानून यहीं छोड़ गए, अंग्रेजी बिवस्था यहीं छोड़ गए, यह बिवस्था भारत में न्याय देने के लिए नहीं बने थी, यह जो न्याय जुडिसल सिस्टम था भारत में जो बनाय गया, वो केव चुटी करकिंग्लेंड चले जाते थे आज भी हमारा हाइ कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, मुटूर्वय माही जून बंद रहता है अंग्रेज को अंग्रेजों को क्रिस्मस के टाइम में दिसमबर में चुटी मिनाना जाना होता था एक महें चुट्टी कर चले आते थे, आज भी हमारी हाई कोट सुप्रीम कोट दिसम्बर में क्रिसमस के टाइम में 15 दिन, 20 दिन बंद हो जाती है तो सोच वही है, किताबे वही है, विवस्था वही है कानून वही है, तो सवाविक सी बात है, जस्टिस होगा कहां से जस्टिस कैसे होगा हम 2023 में 1860 का इंडियन पिनल कोट लेके घूम रहे 1861 का पुलिस एक्ट लेके घूम रहे गवाहों के बयान 1872 के कानून से हो रहे हमने सब कुछ वर्ड क्लास कर लिया लेकिन अपने जस्टिस सिस्टम को कंपेर करने की कोशिस ही नहीं किया जितने में एक एरपोर्ट बनता है, एक एरपोर्ट बनाने में 25,000 करोड की लागत आती है अगर हमारी सरकारों ने एक एरपोर्ट की कीमत जुडिस सिस्टम पे खर्च कर दिया होता, तो हमारी नियाएक ब्यवस्ता अच्छी हो गई हो दिंग, आज घटिया चू की Horn Carolina कोई हैं, जूरी सरा सिस्टम में कोई accountability नहीं है, किसी के साथ न्याय हो, जाएंयाय हो, जाएं कोई फरक नहीं पड़ता, निरदोस को जेल हो जाएं, जच की कोई accountability नहीं, दोसी को बेल हो जाए, जज की कोई accountability नहीं, लाखो लाख लोग जेल में सड रहे हैं, लाखो धोके बाज बरश्टाचारी बाहर घूम रहे हैं, मूल कारण है, black justice system आपने बहुत अच्छा अपने इसमें web series बनाया है, और इस देश में world class airport, world class highway, world class shopping mall, सब कुछ world class बना लिया, in fact, अपना mobile का data सुरक्षित रखने के लिए, हमारे सांसद विधायक जज आईफोन भी यूज करते हैं, अमेरिका का आईफोन यूज करते हैं, हमारा data सुरक्षित हो जाए, लेकिन भारत सुरक्षित हो जाए, उसके लिए ये नहीं देखते हैं कि जापान में कौन सा कानू सिंगापूर में क्या अच्छा चल रहा है, कनाडा में रेंट का मामला एक डेट में खतम होता है, सिंगापूर में अभी कुछ दिन पहले एक विक्ति के पास 900 ग्राम गांजा पाया गया, उसको फासी हुई है, दुबारा वहाँ ड्रग स्मग्लिंग होगी क्या, तो भारत में चाहिए वो ड्रग स्मग्लिंग होए, माफिया राज है, हुमन ट्रैफिकिंग है, इन सब के लिए हमारा जेस्टिस सिस्टम जिम्मेदार है, कोई भी अपराद होता है, उसमें दो पक्छों होता है, पीडित, एक अपराद करने वाला, जो पीडित होता है, वो चाहता ह इसको नयाय मिल जाए, आपराद करने वाला चाहता है, मुकदमा लंबा चले, भारत का नयायिक सिस्टम अपराद करने वाले के साथ खड़ा है, बलातकारी चाहता है उसका मुकदमा तीस साल चलता है, भू माफिया चाहता है कि गरीब की जमिन पर कबज़ा कर ले, उसका चले और आज की डीट में मुकदमा 50 साल चल रहा है इसका मतलब वर्तमान न्याइक सिस्तम बलातकारी के पक्ष में है गू माफिया के पक्ष में है ड्रग स्मगलर के पक्ष में है यूमन ट्रैफिकर के पक्ष में है नकसलियों के पक्ष में है मावादियों के पक्ष में है ज बीच उसने कम सकम पता नहीं कित्य लों का और भी कर दिया तो यह जो justice system होता है दवा की तरीके काम करता है जैसे दवा अच्छी होती है बिमारी तुरन ठीक हो जाती है अगर दवा घटिया होती है तो बिमारी बढ़ जाती है दूसरा अपराद वहां नहीं होगा लेकिन अगर उस व्यक्ति को पनिस्मेंट नहीं मिला तो सभाविक सी बात है उसने उसको और मोटिवेट कर दिया केतनी ऐसे बुखार है तुरन तो दो गोली खाई है बुखार ठीक हो गया लेकिन अगर आपने दवा नहीं खाई या गलत दवा खा लिया तो टाइफाइड होगा या नीमूनिया होगा दुर्भागिवस यह हमारा जस्टिस सिस्टम यही कर रहा है आज की रेट में जितनी समस्याएं है या नकसलवाद है या मावद है या गत्रवाद है जो भी समस्याएं उसका एक बहुए बढ़ा कारण यह है कि हमारा जस्टिस सिस्टम उसको टैकल नहीं कर पा रहा है उसको पकड़ नहीं पा रहा है और इसलिए भारत में आराजकता है मैं तो इतने जानता हूँ, ऐसी कोई बिमारी नहीं, जिसकी कोई दवाई नहीं, ऐसी कोई समस्या नहीं, जिसका कोई समाधान नहीं। हम हर चीज के लिए बाहर से चीजे खरीतते हैं हम यह क्यों नहीं देख रहें कि आफिर चािना का जश़्ेश सिस्टम कैसा है सिंगापूर का कैसा है कानडा का कैसा है फ्रान्स का कैसा है और अमेरिका का कैसा है हम क्यों नहीं best practices उनके बेठी हुई है यह लगातार फाल्स केसे के खिलाफ मिनको मैं देखता रहता हूं एक्टिव रहती है एक कानुव बन जाए नार्को पॉलीगरा ब्रेंड मेपिंग और कंप्लेंड अंडर्टेकिंग ले लिए जाए कि जो कुछ मैं सिकायत कर रहा हूं इसके लिए मैं अपना की F.I.R. से परिशान है ہाजारों परिवार परिशान है कई कि बार देखा गया कि जो फैमिली के केसे जो ह होते हैं उसमें कितने सारे फेक केसे भी आ रहे है तो जो वास्तों में दोसी हैहां को पनिस्मेंट नहीं मिल पा रहा है जो निर्दोस हैं उनके खिलाब फरजी केसेज हो रहे है आज की रेट में गाओं में एक दबंग अगर जमीन कबजा कर लेता है किसी की हिम्मत नहीं पड़ती उसके खिलाब कोई गवाही दे दे लोग अपनी जमीन छोड़ाने में 30-30 साल लड़ना पड़ रहा है 35 साल लड़ना पड़ रहा है अगर 35 साल में रहा 35 साल उसने तारीक पे तारीक जेली है और मैं तो डिस्टिक कोट में कई बार जाके देखा ऐसे परिवारों को देखता हूँ जिनके पास बस से आने के लिए पैसा नहीं है साइकल से आते हैं ऐसे परिवारों को देखता हूँ जो चाय नहीं पी सकते अपने प डब बन गया है और मैं दुख के साथ कहना को जहूंगा अदालतों में न्याय हो नहीं रहा है बलकि न्याय बीक रहा है जिनके पास पैसा है वो कि उन्होंने कितना बड़ा क्राइम किया हो मुर्डर किया हो रेप किया हो उनको जबानत हो रही है और जिनके पास नहीं है वो थानेदार को 20 लाक रूपे दिया, वो वाई अनन सिंग को लिया की जेल में डाल दिया, नाम होई है, अब उसके बाद क्या हुआ, 20 साल मुकदमा चला, अब फिर सबूत के भाव में छूट गया, तो जिसने मर्डर किया, वो तो कभी जेल गया है नहीं, एक निर्दोस जेल ग उसके लिए संब्धान की सपत लेने वाले जिम्मेदार है, संब्धान के प्रियंबल में लिखा है, हम आपको जस्टिस देंगे, हम आपको न्याय देंगे, न्याय देने की जिम्मेदारी किसकी, जिन्होंने सपत लिया, सपत कौन लेते हैं, जजजज लेते हैं, सांसद व फास जस्टिस मिले, complete जस्टिस मिले, unfortunately, complete जस्टिस मिलने में तो 50-60 साल लग जाता है, फास जस्टिस तो सपना हो गया है, इसलिए आज आपने जो ये वेब सीरीज बनाई है, मैं आपको धन्यवाद देता हूँ, एक ऐसे विशेप है जिस पे कोई टच नहीं करता, लेकिन ज से 30 करोण लोग इधर पीड़ी थे, तो उधर भी पीड़ी थे, वास्तों में बहुत बड़ी संख्या भारत में इसी से पीड़ी थे, और आपराद, भ्रस्टासार और जितनी वेराजकता चल रही है, उसका मूल करण भी यही है, जस्टिस सिस्टम अच्छा हो जाए, उनका खौफ पैदा हो जाए, नयायपालिका का खौफ पैदा हो जाए, और यह थाने जो दलाली के अड़े बन गया है, तहसील जो दलाली का अड़ा बन गया है, डिस्टिक कोड जो कमिशन खोरी का अड़ा बन गया है, अगर इस पे एक कंट्रोल हो जाए, तो वास्तों मे भारत में फिर से रामराज जा सकता है अगर जुडिसर सिस्टम अच्छा हो जाये जो रामराज की कलपना है धर्म की जै हो अधर्म का नासो प्राडियों में सत्भावना हो विशो का कल्याण हो मुझे लगता उसको फिर से जीवित किया सकता है आपने मुझे बुलाया कपिल मैं आपको धन्यवाद देता हूं और फिल्म मनाने के लिए विब सीरीव बनाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देता रहता हूं दीपिका जी लड़ती रहती है इनको देखता रहता हूं बेहन नेहा 還有 और Vienna अपने गानों से मुझे लगते बहुत अच्छह आ निखती हैं बलकि हमारी विवस्था को डाइबिटीज हो चुका है और उस डाइबिटीज को दूर्स करने के लिए जो सही बात कह रही है आप लोग जो है बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और आपने कर साब आपने बनाया वेब सिरीज आपको विशे सा भात धन्यवाद देता हूं यह उनको भी एक बार फोन करके वाटसप करके एक बार कहिए कि वो भी इसको जरूर देखें क्योंकि अल्टीमेटली नयाइक बिवस्था बदलने के जिम्मेदारी उन्हीं की है जिनके जिनको वेतन बत्ता गाड़ी बंगला फ्री एयर टिकेट फ्री रेल टिकेट और